जिसकी वज़े से इनके खोंसले को देखकर आपको किसी कुए की आदा सकती है इन्शानदार घोंसलों को बनाने का ज्यादा तर काम मादा पक्षी करती है आला कि कभी-कभी नरफ पक्षी भी उनकी थोड़ी बहुत मदद कर देता है लेकिन ये खोंसला सबसे कबाल का तब दिखता है ये सब तो बस इस भीए किया जाता है ताकि कोई शिकारी पक्षी जानवर इनके खोंसले और उसमें रख्यांडों को ना देख पाए इनकी समझदारी और सुझभूच की ताहरा है इस दुनिया के सबसे पुराने पक्षियों में से एक माना जाता है बलकि इनका घोंसला दुनिया के सबसे खूपसरद घोंसलों में से भी एक है इस कमाल के पक्षी का नाम है वीवर पर इसकी काटेदार पौधों के अंदर बनाते हैं जो दिखने में बिलकुल भी नॉर्मल गोसलो जैसे नहीं लगते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि गोसला बनाने के लिए इन्हें किसी भी प्रकार की घास की पत्ती या लकडियों की जरूरत नहीं पड़ती ये सिरफ आद बाजू वाले बैल आइकन जरूर दबाना नहीं तो आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलेगा नहीं तरीबने के लिए किड़नी बेचनी पड़ जाएगी तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही 10 मैंगे फूरों में से भी एक है इसके एक छोटे सिना काई इची नाम के इस एक एपल की खीमत लगबग 15 सु रुपए है जिसे खरीदने से पहले शायद हर आम इस्तान 15 वार अपना बैंक डाने जरूर चेक परीका आजाता है दुनिया के सबसे मेंगे फलों में से एक है देखने में एक आम स्ट्रॉबेरी के मकाबले थोड़ी बड़ी और चमकीली होती है लेकिन साबहार देखने को मिलता है जिसकी वज़े से ये किसी महेंगे फूरत से रिलेट करते हुए एग अब दस सन रखा गया है रही बाद इसके खीमत की तो खास तरीके से उगाये जाने वाला याम जपान के आक्शन्स में दो से ढ़ाई लाके उपर